नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ मनीषा। लेकर आई हूं आपके लिए रेडियो न्यूज। तो आज का जो हमारा न्यूज है वो है स्पोर्ट्स कॉर्नर से, और यक्ष प्रश्न जो हमारे सामने है वो है T20 का किंग कौन, रन रेट हो या स्ट्राइक रेट, विराट कोहली इस वर्ल्ड कप में सबसे आगे। क्रिकेट का king Virat Kohli. T twenty twenty two world cup में विराट कोहली का बल्ला जमकर आग उगल रहा है। लंबे समय से खामोश उनके बल्ले ने फिर से गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान के खिलाफ बेमिसाल 82 रन्स के बाद नीदरलैंड्स और फिर आज एडिलेड के मैदान पर बांग्लादेश के खिलाफ टूर्नामेंट का तीसरा अर्धशतक जमाकर किंग कोहली ने अपने बल्ले की चमक एक बार फिर बिखेर दी है। टूर्नामेंट में सबसे आगे हैं अपने Kohli. T twenty world cup 2022 में किंग कोहली इस समय सभी बल्लेबाजों से आगे चल रहे हैं। साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक पारी को छोड़ दे तो बाकी तीनों मुकाबलों में विराट कोहली का बल्ला जमकर बरसा है, गजब का बरसा है। और ये इत्तेफाक नहीं है कि जिन मैचों में कोहली ने बेहतरीन पारी खेली है उन मुकाबलों में भारतीय टीम को जीत हासिल हुई है। स्ट्राइक रेट बेमिसाल, एवरेज कमाल। तो भाई अपने कोहली का तो कहना ही क्या, उनका बल्ला बस बल्ले ही बल्ले है, बल्ले बल्ले हो रहा है चारों ओर। पाकिस्तान के खिलाफ मेलबर्न में कोहली की नाबाद 82 रन की मैच जिताऊ पारी हो या फिर नीदरलैंड्स के खिलाफ धमाकेदार 62 रन्स का नॉक, या फिर बुधवार को बांग्लादेश के सामने खेली गई 66 रनों की नाबाद पारी, इन सभी में उनकी स्ट्राइक रेट जबरदस्त रही, जिनके आगे कोई भी बल्लेबाज नहीं टिकता है। उन्होंने अब तक चार मुकाबलों में तीन हाफ सेंचुरी के साथ 55 के एवरेज से 220 रन बनाए हैं। इन सभी पारियों में उनका स्ट्राइक रेट 150 के करीब रहा है। वो इस विश्व कप टूर्नामेंट में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाजों की लिस्ट में टॉप पर है। कह सकते हैं कि रन बनाने की फैक्ट्री, रन के मामले में अंबानी बन चुके हैं हमारे किंग विराट कोहली। क्रिकेट के किंग विराट कोहली बन चुके हैं रनों के मामले में, क्रिकेट के मामले में टॉप पर। तो इससे तो यही साबित होता है कि क्रिकेट का असली किंग कौन, वो तो एक ही है, one and only, one and only Virat Kohli, अपने कोहली। तो देखते हैं कोहली आने वाले समय में और क्या-क्या हमें कारनामे करके दिखाते हैं। तब तक सुनते रहिए Radio Hindustan. मैं मनीषा लेकर आती रहूंगी आपके लिए ऐसे ही कमाल की न्यूज़।